अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। Welcome dear students, dear friends. पहला लेक्चर जो था वो introduction of simple interest and compound interest पे था, ठीक है। तो उस लेक्चर में मैंने आपको सिंपल आइडिया दिया था, एक डेफिनेशन मान लो मैंने आपको दी थी Simple interest होता क्या है और कंपाउंड interest क्या होता है, ठीक है। तो उसमें मैंने अलग अलग से फार्मूला दे दिया आपको, Simple interest की फार्मूला दे दी, कंपाउंड interest की फार्मूला दे दी। लेकिन जैसे कि आपको पता है Mathematics को हम थ्योरेटिकल सब्जेक्ट <clears throat> तो ये है ही नहीं, Mathematics <clears throat> एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है जिसमें आपको अक्सर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो न्यूमेरिकल <clears throat> अप्रोच इसमें बहुत ही अहम होता है, ठीक है। तो न्यूमेरिकल अप्रोच आज हम करेंगे Simple interest को। Simple interest की चलो let start from the problem problems, जहाँ पे मैंने लिखा है प्रॉब्लम्स ऑन Simple interest. तो सबसे पहले आपको फार्मूला याद होनी चाहिए Simple interest की, और Simple interest के साथ साथ Simple interest में हम ये अमाउंट की फार्मूला भी हमें याद रखनी है। Principal into rate into time divide by hundred होती है formula for simple interest, and principal plus simple interest, अगर प्रिंसिपल को हम ऐड करेंगे Simple interest में तो आता है वो अमाउंट, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या है हमारी, पहली एग्जाम्पल जो हमें find simple interest on rupees three thousand at this very rate six mixed one by four percent per annum, per annum है रेट, ईयरली रेट है हमारे पास for the period from fourth February two thousand five to eighteen April two thousand five। लेकिन यहाँ पे एक मसला है टाइम में, टाइम हमारा ईयर्स में नहीं है, it is it will come in days, even कि ये पूरे पूरा मंथ भी नहीं है, इसमें कुछ डेज आएंगे, कुछ मंथ्स आएंगे, एक दो मंथ आएगा या maybe two month something like that, हम ये कैलकुलेट करेंगे। लेकिन ये आपको याद रखना है, हम interest दे रहे हैं एनम के हिसाब से, ईयरली कैलकुलेट हो रहा है interest, तो आप इस टाइम ये एक चीज़ आपको याद रखनी है, यूनिट सेम होना चाहिए। यहाँ पे अगर हमने एक साल के हिसाब से, ईयर के हिसाब से interest दे दिया या पे कर रहे हैं तो यहाँ पे भी टाइम ईयर्स में आना चाहिए, लेकिन टाइम ईयर्स में है ही नहीं, it will come in days. तो हम इसको कैसे हैंडल करेंगे, लेट्स इलाबोरेट इट. हम चलो हम इसको इलाबोरेट करते हैं कैसे करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास है क्या, आपके पास है यहाँ पे प्रिंसिपल है थ्री थाउजेंड, यहाँ पे क्वेश्चन में है, रेट है six mixed one by four percent, इसको मिक्सड फ्रैक्शन बोलते हैं। इसको कैसे हम प्रॉपर फ्रैक्शन में करेंगे, यहाँ पे मैंने दिखाया है आपको। यहाँ पे अगर यहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा है तो हम यहाँ से आपको एक्सप्लेन करेंगे। Six mixed one by four, तो ये इसका ऊपर वाला न्यूमरेटर, इसको हम समटाइम इसको रिमाइंडर भी कहते हैं।
तो हम क्या करते हैं, सिक्स को फोर के साथ मल्टीपल करते हैं, सिक्स इंटू फोर, और ये ऊपर वाला जो होता है इसको हम ऐड करते हैं इसके साथ, तो नीचे जो फोर है वो ऐसा च रहेगा। तो इसको इसके साथ मल्टीपल करके ये ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर को ऐड करेंगे वन तो ट्वेंटी फाइव आएगा। ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आप देख रहे हैं, twenty five divided by four. I hope क्या ये क्लियर हो हुआ होगा आपको, ठीक है। तो आगे आएंगे, अब हमारे पास ये देखो फार्मूला है principal rate time divided by hundred. तो तीन वेरिएबल्स हैं। Simple interest निकालने के लिए आपके पास होना चाहिए प्रिंसिपल होना चाहिए, रेट होनी चाहिए, टाइम होना चाहिए। तो प्रिंसिपल है, रेट भी आ गई, अब क्या है टाइम। तो टाइम में आपको अब ये मसला है फोर्थ फरवरी से बोल रहे हैं। देखो जब भी हम ये इंटरेस्ट के रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, जो लोन जहाँ से जिस डेट से हम लोन हासिल करते हैं या लोन किसी को प्रोवाइड करते हैं वो डेट इंक्लूड नहीं होता है। रिमेंबर this thing, ये फोर्थ फरवरी कैलकुलेशन में इंक्लूड नहीं करेंगे हम। तो इनिशियल डेट जो पहला डेट होता है, पहला डे होता है, वो इंक्लूड नहीं होता है, लेकिन आखिरी वाला डे जो है, लास्ट डे, वो एटीन्थ अप्रैल ये इंक्लूड होगा। ये वाला इंक्लूड होगा, फोर्थ फरवरी इंक्लूड नहीं होगा। ये आपको याद रखना है, <clears throat> ठीक है। तो आगे आएंगे, तो अब <clears throat> देखो फोर्थ फरवरी 2005, तो सबसे पहले आपको ये समझना है 2005 फोर्थ फरवरी, फोर्थ फरवरी से लेके अगर हम चलो फोर्थ फरवरी से लोन ले रहे हैं, फरवरी फरवरी के कितने दिन आएंगे फरवरी में। अब ये आपको पहले सीखना है फरवरी 2005, इसमें एटीन ट्वेंटी एट, फरवरी में ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं या ट्वेंटी नाइन डेज़ होते हैं। अब मैं कह रहा हूँ यहाँ पे ट्वेंटी एट डेज़ है फरवरी के, कैसे पता चला? देखो भाई साहब, ये 2005 जो है it is not leap year. Leap year कैसे पता चलेगा? अगर हम इसको फोर से डिवाइड करेंगे, अगर फोर से इसको डिवाइड हो रहा है then it is a leap year, लेकिन फोर से इसको डिवाइड नहीं होगा। फोर से डिवाइड होगा 2004 को, 2008 को डिवाइड होगा फोर से, तो 2004 लीप ईयर है, 2008 लीप ईयर है, 2005 लीप ईयर नहीं है। तो जो लीप ईयर नहीं होता है उसमें फरवरी के 28 डेज आते हैं। तो फरवरी के कितने डेज आ गए? 28। लेकिन स्टार्ट कहाँ से करते हैं? फोर्थ फरवरी से, तो माइनस करेंगे फोर, तो 28 में से निकाले फोर, तो बचा क्या? बचा हमारे पास 24। तो 24 डेज है हमारे पास फरवरी के, मैंने लिखा है टाइम 24। उसके बाद फरवरी के बाद क्या आता है? मार्च। मार्च के कितने डेज होते हैं? 31, यहाँ पे लिखा है मैंने। अब अप्रैल के कितने डेज हैं? एटीन्थ अप्रैल तक आप लोन ले रहे हैं, ये टाइम पीरियड है हमारा एटीन्थ अप्रैल तक। तो मैंने बोला एंड वाला डे कैलकुलेट होता है, तो अप्रैल के 18 डेज आएंगे। तो कुल मिला के कितने डेज आ गए? 73 डेज। लेकिन मसला क्या है, इंटरेस्ट हम कैलकुलेट कर रहे हैं एनम के लिहाज से, ईयरली कर रहे हैं कैलकुलेट, तो हमें टाइम भी, ये जो टाइम है यहाँ पे फार्मूला में, ये भी ईयर्स में होना चाहिए। अब क्या मसला का है यहाँ पे, डेज को कैलकुलेट, डेज को लाना है इन टर्म्स ऑफ ईयर्स, तो कैसे करेंगे? देखो ये थोड़ा डिफरेंट, थोड़ी सी डिफरेंट सिचुएशन हो रही है। ये देखो, एक ईयर, वन ईयर में हम निकाल सकते हैं। एक ईयर में अगर मैं आपको बोलूँगा कितने डेज होंगे वन ईयर्स में, 365 आते हैं, 366 depends upon whether it's a leap year और not year. यहाँ पे तो ये 2005 है, तो ये 2005 लीप ईयर नहीं है, तो इसमें 365 डेज है, तो एक ईयर में इतने डेज है। लेकिन अब आपको मसला क्या है यहाँ पे, अब डेज को बनाना है ईयर्स में, तो ये ईयर का कोई पार्ट होगा। अगर मैं बोलूँगा थ्री मंथ्स, थ्री मंथ्स, ये थ्री मंथ्स एक पूरा साल तो नहीं है, ये एक ईयर का कोई हिस्सा है। थ्री मंथ्स अगर हम देखेंगे वन ईयर के एक कौन सा हिस्सा है, it is fourth part of the year, तो एक वन बाई फोर हम इसको बोलते हैं। तो देखो क्या करेंगे, थ्री मंथ्स है तो आपको देखना है एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व, तो इसके साथ इसको डिवाइड करेंगे तो ये वन बाई फोर। तो जैसे कि आपको पता है अगर हम थ्री मंथ्स लेंगे ये एक साल का चौथा हिस्सा, चौथा हिस्सा होता है वन बाई फोर। इसी तरह तो मैंने क्या किया यहाँ पे ट्वेल्व डिवाइड किया। क्यों डिवाइड ट्वेल्व किया? क्योंकि हम मंथ को कर रहे हैं ईयर में चेंज, तो एक मंथ, एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व। तो अब ये यही मसला यहाँ पे होगा। देखो हमारे पास सेवेंटी थ्री डेज़ है, सेवेंटी थ्री डेज़ को बनाना है, एक साल में कैलकुलेट करना है। ये साल तो पूरा नहीं आएगा, it will come a part of the year. तो एक ईयर में आपको पहले देखने कितने डेज़ है, थ्री सिक्सटी फाइव, तो थ्री सिक्सटी फाइव इसके नीचे करेंगे तो सेवेंटी थ्री वन हज़ार, सेवेंटी थ्री फाइव हज़ार। तो अगर आप सेवेंटी थ्री को फाइव से मल्टीपल करेंगे ना तो वो थ्री सिक्सटी फाइव आएगा। तो हमारे पास आंसर आ गया वन बाई फाइव, यहाँ पे लिखा है मैंने वन बाई फाइव। तो अब हमारे पास ईयर भी टाइम भी आ गया वन बाई फाइव। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है, अब सिंपल फार्मूला में डालना है। पी हमारे पास है यहाँ थ्री थाउजेंड, यहाँ पे डाल दिया मैंने। रेट है आपके पास ट्वेंटी फाइव बाई फोर, तो डाल दी मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई फोर। अब टाइम है आपके पास वन बाई फाइव, तो यहाँ पे डाल दिया मैंने वन बाई फाइव। ये हंड्रेड जो नीचे था ये यहाँ पे आपने यहाँ पे कहीं पे रख सकते हैं आप, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। मैंने ये थ्री थाउजेंड के नीचे कुछ नहीं था तो इसके नीचे मैंने डाल दिया हंड्रेड। आगे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये मैंने क्या किया, यहाँ three thousand divide by hundred, तो इसमें से टू ज़ीरो और टू ज़ीरो कट हो गए, ठीक है। <clears throat> एक्चुअली हम डिवाइड कर रहे हैं तो थ्री थाउजेंड है यहाँ पे, थ्री थाउजेंड के नीचे है वन हंड्रेड, तो वन हंड्रेड में ये दो ज़ीरो दो ज़ीरो कट हो गए, तो वहाँ पे बचा थर्टी, तो थर्टी बचा यहाँ पे मैंने लिखा है वो थर्टी। अब देखो ये ट्वेंटी फाइव और ये फाइव, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव का टेबल पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे बचा, ऊपर बचा फाइव, ब्लैक से मैंने लिखा है फाइव बचा यहाँ पे, नीचे यहाँ पे फाइव को हमने इसके साथ डिवाइड किया तो यहाँ पे वन वो यहाँ नहीं आएगा, तो यहाँ पे एक नीचे है फोर, तो ये यहाँ पे मैंने रखा है फोर, तो thirty into five divided by four, तो थर्टी इंटू फाइव हो गया one hundred fifty, one hundred fifty divided four. फिर से मैंने इसको कॉमन फैक्टर है टू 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 से इसको कसर करेंगे, ठीक है।
150 डिवाइडेड बाय फोर, तो ये टू का मल्टीपल है, टू टू ज़ार फोर, ये 150 को टू ही दो हिस्से करेंगे तो वो 75 आएगा, तो ऊपर बचा 75, नीचे बचा टू, तो 75 को दो हिस्से करेंगे तो ये आपको अब सिंपल क्वेश्चन है। 75 के अगर हम दो हिस्से करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, 75 को हमें क्या करना है, डिवाइड करना है दो हिस्सों में, 75 डिवाइडेड बाई टू, तो वो आएगा 37.50। ये आ गया आपके पास Simple interest, ठीक है। लेकिन जहाँ पे जो जितना क्वेश्चन था वो यही था, Simple interest कैलकुलेट करना था आपको, ठीक है। लेकिन मैंने एडिशनल में अमाउंट निकाला है। एडिशनल में अमाउंट, अमाउंट तो सिंपल है, प्रिंसिपल है आपके पास, Simple interest <coughs> इसमें ऐड करना है। प्रिंसिपल थ्री थाउजेंड था, थ्री थाउजेंड, और इंटरेस्ट यहाँ से हमने कैलकुलेट किया थर्टी सेवन पॉइंट फिफ्टी, तो इसको ऐड करके इतना आता है। तो ये एडिशन मैं दिखाऊंगा आपको कैसे करते हैं, ठीक है। एक मिनट आप <clears throat> देना मुझे, मैं एडजस्ट करूँगा इसको। देखो पॉइंट्स का अगर कोई क्वेश्चन आएगा, पॉइंट्स को किस तरह ऐड करते हैं हम, देखो यहाँ पे थ्री थाउजेंड फुल है, इसमें पॉइंट्स वगैरह नहीं है। नीचे यहाँ पे ऐड करना है हमें थर्टी सेवन पॉइंट फिफ्टी, तो पॉइंट फिफ्टी है इसके लेफ्ट में, राइट में दो डिजिट्स हैं, तो यहाँ पे हम खुद डाल सकते हैं जीरो, इनको इनसिग्निफिकेंट नंबर्स बोलते हैं, तो मैंने दो जीरो डाल दिए यहाँ पे, ठीक है। नीचे क्या करना है इसको थर्टी सेवन पॉइंट फिफ्टी, तो यहाँ से लिख के करेंगे, राइट से आएंगे <clears throat> लिखते लिखते फिफ्टी, फिर यहाँ पे लिखना है सेवन, फिर यहाँ से लिखना है थ्री, तो आप करेंगे ऐड इनको, तो ज़ीरो और ज़ीरो ऐड करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो फाइव ऐड हो गया तो फाइव, ये तो इतना ऐड तो आता होगा। सेवन को ऐड करेंगे ज़ीरो से सेवन थ्री, तो ज़ीरो सीधे आएगा, तो यहाँ पे और थ्री आएगा यहाँ से नीचे, ठीक है। तो three zero three seven point fifty यहाँ पे ये आंसर है। तो यहाँ पे मैंने एक नोट लिखा है, यहाँ पे नोट क्या है, नोट में मैंने क्या लिखा है, हम day on which money is deposited, जिस दिन हम मनी डिपॉजिट करते हैं वो दिन कैलकुलेट नहीं होता है इंटरेस्ट में, वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा था जब भी हमने टाइम कैलकुलेट किया। And money on which on the day on which money is drawn, और वो काउंट होता है, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। आगे आगे जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो ये एक नेचर का क्वेश्चन था Simple interest पे, अब दूसरा क्वेश्चन करेंगे Simple interest पे। ये भी बहुत आसान है, ये आप कर सकते हैं, खुद समझ सकते हैं। यहाँ पे देखो, अब क्वेश्चन की तरफ देखो, what is simple interest on six thousand eight hundred, तो ये सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड है क्या, तो इस पे हमें Simple interest निकालना है भाई। तो सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड है क्या, हमारा ये प्रिंसिपल आ गया। नाइन मंथ्स, नाइन मंथ्स है यहाँ पे आप देख रहे हो, ये पर एनम है, तो मैंने अभी बताया आपको ईयर पर एनम का मतलब हो गया ईयरली हम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे टाइम जो नाइन मंथ्स है ये भी ईयर्स में आना चाहिए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने लिखा टाइम नाइन मंथ्स, नाइन मंथ्स। अब आपको पहले देखना है नाइन मंथ, मंथ होता है छोटा, मंथ्स को बनाना है हमें ईयर, तो नाइन मंथ्स को हमें किसमें करना है कैलकुलेट, ईयर में, ठीक है। तो मंथ होता है it's a part of year, ठीक है, मंथ छोटा होता है ईयर से। तो जब हम एक छोटे यूनिट को करेंगे कैलकुलेट, स्मॉल यूनिट को करेंगे कैलकुलेट बड़े यूनिट में, तो उस टाइम डिवाइड करते हैं। कितना डिवाइड करेंगे, अब आपको देखना है एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व। तो यहाँ पे मैंने नाइन को डिवाइड किया है ट्वेल्व के साथ, तो इनको थ्री का मल्टीपल थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, तो थ्री बाई फोर आ गया आंसर। तो ये आ गया टाइम आपके पास। अब रेट है यहाँ पे वही मिक्सड सिक्स से ही वन बाई फोर, तो सिक्स मिक्सड वन बाई फोर यहाँ पे मैंने कैलकुलेट किया। सिक्स मिक्सड कैसे करेंगे calculate, six six mixed one by four, तो सिक्स को फोर के साथ मल्टीपल करेंगे, ऐड होगा one, six into four plus one divide by four, ये होगा twenty four plus one twenty five divided by four. ये आ गया हमारे पास, सारे चीज़ें आ गई। अब प्रिंसिपल आ गया, टाइम आ गया, रेट आ गई। अब इंटरेस्ट तो निकालना बहुत आसान सी बात है। इंटरेस्ट की फार्मूला याद रख, आप, आप, आपको है होगी होगी <clears throat> इंटरेस्ट है P into R into T by hundred, तो ये फार्मूला है। अब डालेंगे वैल्यूज़, तो प्रिंसिपल है सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड, यहाँ पे रेट हमने यहाँ से ले ली twenty five by four percent है, तो इसको मल्टीपल करना है, फिर इनटू करना है इसको टाइम के साथ। टाइम कितना है थ्री बाई फोर, यहाँ पे थ्री बाई फोर टाइम है, नीचे वन हंड्रेड, तो ये कहीं पे आप रख सकते हैं नीचे हंड्रेड। तो अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे। <clears throat> सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, लेट मी एक्सप्लेन। ये इसमें टू ज़ीरो जो हैं, ये दो ज़ीरो और ये दो ज़ीरो कट, तो ऊपर क्या बचा वन सिक्सटी एट, ऊपर बचा वन सिक्सटी एट। तो ये यहाँ पे है ट्वेंटी फाइव है, फिर है थ्री, और नीचे यहाँ पे इसमें दो ज़ीरो कट, और यहाँ पे फोर है, और यहाँ पे भी फोर है, ठीक है। तो इसको हमने इसके साथ किया, <clears throat> ठीक है, कॉमन फैक्टर इसको बोलते हैं हम, कसर करते हैं हम यहाँ पे इसको, ठीक है। फोर वन ज़ार फोर, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, फोर टू ज़ार एट, तो फोर्टी टू डिवाइडेड बाय आ गया, यहाँ पे मैंने लिखा है फोर्टी टू आ गया, ट्वेंटी फाइव है यहाँ से, नीचे आप वन है वो नहीं लिखेंगे, यहाँ पे थ्री है वो यही लिखा मैंने, नीचे इसके फोर है तो वो यही लिखा मैंने। फिर से मैंने यहाँ क्या किया, टू से किया, टू टू ज़ार फोर, टू ट्वेंटी वन ज़ार, ये फोर है फोर्टी टू, आप ऐसे फोर्टी टू और यहाँ पे टू, टू के साथ हमने किया टू टू ज़ार फोर, टू वन ज़ार, तो ट्वेंटी वन आ रहा है ना यहाँ पे ऊपर ट्वेंटी वन, ये मैंने यहाँ पे लिखा ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी फाइव ऐसे रहेगा, थ्री ऐसे रहेगा, और नीचे बचा यहाँ से टू बचा है, तो वो यहाँ पे मैंने लिखा है। तो ये इनको इनके साथ मल्टीपल करेंगे तो फिफ्टीन हंड्रेड सेवेंटी फाइव आता है, नीचे टू, और fifteen hundred seventy five divide by two, इसको दो हिस्सों में बांटेंगे तो डिवाइड टू से करेंगे तो ये seven eight seven point fifty आ गया। ये था इंटरेस्ट, इतना ही कर रहा था, इंटरेस्ट ही हमें ढूंढना था। मैंने एडिशन में अमाउंट ढूंढ लिया। अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस Simple interest, तो प्रिंसिपल है सिक्स थाउजेंड एटीन हंड्रेड, तो ये इसमें ऐड करेंगे तो वो आपके पास बनता है ये, ये आपको मालूम ही है, मैंने अभी एक क्वेश्चन दिखाया कैसे करेंगे इसको, ठीक है, आगे जाएंगे, ठीक है। <clears throat> आप थोड़ी सी थोड़े थोड़े डिफरेंट नेचर के मैं क्वेश्चन <clears throat> आपसे पूछूंगा। देखो आप हेडिंग की तरफ देख लो, क्वेश्चन है क्या। टाइप सेकंड मैंने लिखा है इसमें अमाउंट गिवन। अब आपके पास अमाउंट भी जो आप निकाल रहे थे ना नीचे अमाउंट, वो गिवन है, खाली प्रिंसिपल ढूंढना है आपको। देखो बैंक से हम लोन ले रहे थे तो हम interest कैलकुलेट कर रहे थे, फिर अमाउंट निकाल रहे थे कितना बैंक को देना है हमें, लेकिन अब उल्टा है। अब लास्ट का, लास्ट की फिगर आपको पता है अमाउंट कितना है, प्रिंसिपल ढूंढना है, ठीक है। प्रिंसिपल ढूंढेंगे हम, देखो कैसे ढूंढेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल की तरफ देखते हैं। सर्टन सम, कोई पैसा कितने, कोई रकम है आपके पास at simple interest, simple interest पे थर्टीन सही वन बाई टू मिक्सड ये रेट है, पर एनम है, ईयरली कैलकुलेट हो रहा है interest, इतना बनता है, तो ये अमाउंट है। कोई रकम आप ले रहे हैं बैंक से तो वो लास्ट में आप बैंक को इतना दे रहे हो, बात समझ आई? आपको पता ही नहीं कितना रकम आपने बैंक से ली, लेकिन आप लास्ट में इतना दे रहे हो, ये रेट है, और ये आफ्टर फोर इयर्स आप बैंक को इतना दे रहे हैं, ठीक है। तो आपके पास टाइम है फोर इयर्स, यहाँ से ये अमाउंट है, ये वाला अमाउंट ये हम बाद में लिखेंगे। रेट है thirteen mixed one by four, ये यहाँ पे लिखा है thirteen mixed one by four, तो थर्टीन को टू के साथ मल्टीपल करेंगे, thirteen mixed one by two, इसको इसके साथ मल्टीपल ट्वेंटी सिक्स, तो प्लस वन, तो twenty six plus one twenty seven by two आ गया, ठीक है। अब देखो टाइम तो है फोर इयर्स, लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पहले करेंगे क्या हम। आपके पास खाली interest की फार्मूला है, वही मैंने यहाँ पे लिखा है, interest की फार्मूला है आपके पास। Interest होता है P into R into T by hundred. तो प्रिंसिपल आपको मालूम ही नहीं है, तो प्रिंसिपल को क्या करेंगे, प्रिंसिपल को हमने लिखा है सच, प्रिंसिपल ही लिखा, और रेट यहाँ से ले लो ट्वेंटी सेवन बाई टू, तो यहाँ से ट्वेंटी सेवन बाई टू हमने रेट ले ली। टी टाइम फोर इयर्स है तो डाल दिया मैंने फोर ईयर यहाँ पे, तो हंड्रेड होता है फार्मूला का नीचे, तो यहाँ पे मैंने हंड्रेड लिखा, ठीक है। तो <clears throat> थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे देख लो आप, ये पी ऐसे रहा <clears throat> नीचे आर बाय हंड्रेड, तो हंड्रेड <clears throat> यहाँ पे ट्वेंटी सेवन बाई टू है, तो हमने क्या किया, ये फोर यहाँ पे है, फोर को हमने इसके साथ किया, four one ज़ार फोर, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ार, तो ऊपर आया ट्वेंटी सेवन, और ये फोर तो हो गया, इसको हमने इसके साथ कसर कर दी, तो यहाँ पे पी बचा, तो पी एस एच लिखा मैंने, नीचे ट्वेंटी फाइव और टू है, तो इनको मल्टीपल होता है, ट्वेंटी फाइव और टू को क्या होगा मल्टीपल, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टू हो गया फिफ्टी, तो नीचे फिफ्टी आ गया, ठीक है। अब ऊपर हमारे पास interest क्या आ रहा है, twenty seven divided by fifty P, ये interest है, twenty seven divide by fifty P, ये interest है। लेकिन interest को हमें कुछ नहीं करना है, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है प्रिंसिपल, ठीक है। आपके पास आ गया अब ये, ये आ गया आपके पास interest. अब निकालना क्या है, लेकिन गिवन क्या है आपके पास, गिवन क्या है, गिवन है अमाउंट। आप यहाँ से देख लो, आपके पास गिवन अमाउंट है, तो अमाउंट की फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। तो अमाउंट की फार्मूला हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं। देखो अमाउंट किसके बराबर है, देख लो यहाँ से अमाउंट, ये गिवन है आपको अमाउंट 2502.50, ये क्वेश्चन में था। लेकिन अमाउंट का पता है हमें, अमाउंट होता है P plus I, amount होता है P plus I, होता है ना P plus I। तो यही मैंने लिखा है यहाँ पे amount is equal to P plus I. तो इस साइड मैंने अमाउंट की फार्मूला डाल दी। यहाँ से ये अमाउंट गिवन है, ये एक साइड चलेगा, एक साइड में हम ये गिवन वाला अमाउंट लाएंगे, एक साइड में अपनी फार्मूला डालेंगे P plus I। <clears throat> तो P as a principal as such रहेगा क्योंकि हमें मालूम ही नहीं, लेकिन interest हमने यहाँ से निकाल दिया 27 डिवाइड बाई 50 P, 27 divide by 50 P। <clears throat> तो क्या किया मैंने यहाँ पे, देखो ये फ्रैक्शंस में आता है, इसको बोलते हैं, ये रैशनल नंबर टाइप का क्वेश्चन आ गया। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं <clears throat> my dear, <clears throat> यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे ये इसके नीचे वन है तो इसको P को 50 के साथ मल्टीपल, तो 50p आ गया, 27 को वन के साथ तो 27p आ गया, 27p है ये, और 50 को वन के साथ तो ये 50 आ गया यहाँ पे, ये राइट साइड वाला ऐसे रहेगा। <clears throat> तो 50p और 27p इनको ऐड करना है बीच में, तो हो गया 77p, बीच में ऐड है ना, नीचे 50 ऐसे रहेगा। अब यहाँ पे आपको ये पॉइंट समझना है, जिसने जो नया नया है Mathematics, जो नया नया Mathematics सीख रहा है, इस लेवल का Mathematics सीख रहा है, तो उसके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा। ये यहाँ पे है देखो 77 डिवाइड बाई 50 p, हमें p का वैल्यू निकालना है, p को मैंने ऐसे ही रख लिया, ये 77 बाई 50 आप ये याद रख लेना, ये अगर लेफ्ट साइड में 77 बाई 50 है तो रूल के हिसाब से ये उधर बनता है राइट साइड में 50 डिवाइड बाई 77, इसको रेसिप्रोकल होता है और मल्टीपल होता है। रिमेंबर जो राइट साइड में होगा उसको हम यहाँ पे लाते हैं, मल्टीपल करते हैं, 77 बाई 50 को हम बनाएंगे 50 by 77, it's a rule, ये आप याद रख लो, ठीक है। <clears throat> तो <clears throat> ये इस अब हमारा क्वेश्चन हो गया, ठीक है, तकरीबन हो गया, ये फिनिश हो गया। 2502.50 इंटू फिफ्टी, तो इसको इसके साथ मल्टीपल करेंगे। <clears throat> ज़रा मैं दिखाऊंगा आपको कैसे मल्टीपल कर रहे हैं। <clears throat> इसको 2502.50 इसको करेंगे मल्टीपल 50 से। तो देखो जब भी हम मल्टीपल करेंगे ज़ीरो के साथ तो ये पॉइंट है ना यहाँ पे, ये इधर चला जाता है, ये पहले आप याद रखेंगे। तो पॉइंट कहाँ आएगा, तो पॉइंट आएगा two five zero two five point zero. तो ये इस साइड में अब ज़ीरो आ गया, राइट साइड में। राइट साइड में जब ज़ीरो आता है तो उसको बोलते हैं इनसिग्निफिकेंट फिगर।
तो ये अब हमारे पास मान लो इस ज़ीरो को हम छोड़ ही देते हैं, लेकिन हम मल्टीपल कर रहे थे फिफ्टी से, इसमें एक ज़ीरो था तो ज़ीरो से क्या फ़ायदा आ गया, ये पॉइंट यहाँ से यहाँ चला गया, तो ये हमारे पास खाली आ गया, ये two five zero two five. अब इसको लेकिन मल्टीपल करना था फिफ्टी से <clears throat> तो फाइव तो है ना वहाँ पे, ज़ीरो से हमने क्या पॉइंट की पोजीशन चेंज कर ली। अब फाइव से इसको मल्टीपल करें, फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ार six hundred twenty five, five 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 ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, सिक्स आ गया यहाँ पे, ऐसे सिक्स टू आ गया। ये मल्टीपल करेंगे आप, इतना तो आता ही होगा। फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, ये आ गया ट्वेल्व, ये आ गया one two five six two five, इतना आंसर, और नीचे है सेवेंटी सेवन। तो अब हम करेंगे कसर <coughs> one two five, one two five, one two five. ऐसे क्वेश्चन जब आप देखेंगे ना, नीचे सेवेंटी सेवन है, इनको अलेवन से डिवाइड होता है, रिमेंबर। अब कैसे पता चला मुझे, <clears throat> आप एक काम कर लो, ये वन अल्टरनेट छोड़ के, एक डिजिट छोड़ के, वन फाइव और टू, एक को छोड़ के इनको ऐड करते हैं, ये आ गया पाँच, five plus two plus one, five plus two seven, eight आ गया। अब फिर इनको two plus one plus five, ये फिर से एट आ गया। इनको फिर यहाँ से भी अल्टरनेट डिजिट्स का ऐड करेंगे, बात समझ आई। इसको टू को छोड़ के फिर फाइव, फिर वन को छोड़ के टू के साथ क्या ऐड, वो एट बनता है। फिर लेंगे टू को ऐड करेंगे, फाइव छोड़ेंगे वन के साथ, फिर टू छोड़ेंगे तो फाइव के साथ, वो भी बनेगा एट। तो एट जो दो, ये जो दो डिजिट्स आ रहे हैं आपके पास, ये जो दो डिजिट्स आ रहे हैं ना आपके पास, एक आ रहा है एट, दूसरा भी आ रहा है एट, तो हम क्या करेंगे इसको, हम इसको इसके साथ सब्ट्रैक्ट करेंगे। एट दोनों डिजिट्स को, एट और एट को डिजिट सब्ट्रैक्ट किया तो ज़ीरो बना। ज़ीरो को किससे डिवाइड, अलेवन। अब यहाँ पे हम अलेवन नीचे अलेवन, ज़ीरो को अलेवन से डिवाइड होता है। अब ये आपको याद रखना है, अगर इन दो की डिफरेंस ऐसा डिजिट आएगा जिसको अलेवन से डिवाइड होगा तो इस नंबर को भी अलेवन से डिवाइड होता है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ इसको अलेवन से डिवाइड होगा। तो अलेवन का टेबल पढ़ेंगे, one two five, one two five, one two five, नीचे सेवेंटी सेवन है, तो अलेवन सेवन हज़ार, अलेवन वन हज़ार अलेवन, वहाँ पे बचे <clears throat> एक, तो फिर से अलेवन वन हज़ार अलेवन, फिर ये <clears throat> बनेगा यहाँ पे अलेवन वन हज़ार अलेवन। तो आगे जाएंगे, ये यहाँ पे ट्वेल्व था, फिर यहाँ से एक आ गया, फिफ्टीन बन गया, तो अलेवन वन हज़ार अलेवन, फिर यहाँ से फोर आ गए, तो अलेवन, ये क्या कितना बनता है, एक मिनट <clears throat> नहीं, एक बार फिर से हम कैलकुलेट करेंगे इसको आसान तरीके से। One two five one two five divide कितना है, सेवेंटी सेवन। तो अलेवन का टेबल पढ़ रहा हूँ मैं, अलेवन सेवन ज़ार, <clears throat> अलेवन वन ज़ार अलेवन, बचा क्या वन, तो अलेवन वन ज़ार वन, तो फिर से अलेवन, तो इसमें आ गया फोर्टी वन, फोर्टी वन। तो फोर्टी वन को हम फिर थ्री से करेंगे, अलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री, तो फोर्टी वन थर्टी थ्री यहाँ पे, लेकिन फोर्टी वन था तो कितने बचे, सेवन बचे परहैप्स, ठीक है। <clears throat> वो सेवेंटी टू आ गया, सेवेंटी टू फिर से अलेवन का टेबल पर कर रहे हैं हम, तो अलेवन सेवन ज़ार सेवेंटी। <clears throat> तो यहाँ से आप देख लो, एक मिनट।
ठीक है। तो यहाँ पे ये जब हमने अलेवन का टेबल किया, अलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री, तो ये फोर्टी वन था यहाँ पे, फोर्टी वन था यहाँ पे, तो यहाँ से फिर एट आ गए, एटी टू बनता है, एटी टू, फिर अलेवन सेवन ज़ार सेवेंटी सेवन, एटी टू, फिर यहाँ से सेवेंटी सेवन के बाद यहाँ पे फाइव बचता है, तो अलेवन फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव, इतना तो आपको आता ही होगा। फिर ऊपर बचा हमारे पास ये वन वन थ्री सेवन फाइव और नीचे बचा seven one one three seven five और नीचे क्या है सेवन, ठीक है। तो <clears throat> फ़िलहाल इतना आ गया हमारे पास, ठीक है। तो फिर से हम इसको इसके साथ कसर करेंगे, सेवन का टेबल पढ़ेंगे हम, सेवन का मल्टीपल देखते हैं, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन वन ज़ार सेवन है, तो फिर यहाँ से बचे फोर, ठीक है। तो फिर से सेवन का टेबल कितना आएगा, शाबाश, सेवन सिक्स और फोर्टी टू, बचा क्या फोर्टी थ्री, फिर एक यहाँ से आएगा, तो फिर से सेवन का टेबल, क्योंकि सेवन से हम मल्टीपल कर रहे हैं, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन तो यहाँ पे सेवनटीन था, तो यहाँ से इधर आ गए आपके पास थ्री सेवन सिक्स, अब आ गया वन सिक्स टू, तो सेवन, यहाँ पे फाइव लेंगे, सेवन सिक्स चार आता है थर्टी फाइव, ठीक है। I hope कि इतना, ये तो सिंपल बेसिक Mathematics है, इतना तो आपको आता ही होगा। तो यहाँ से आ गया आपके पास ये आंसर, ठीक है, one six two five, this is the answer. तो ये बेसिक कैलकुलेशन है, ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ आपको, इतनी कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर पे कर सकते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैलकुलेटर हमारे पास नहीं होता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कैसे करना है, कैसे हैंडल करना है इसको, ठीक है। You should remember all those tricks. मैं बताऊँगा कभी कभी आगे लेक्चर में बताऊँगा मैं, टू से डिवाइड कब करेंगे, थ्री से डिवाइड कब करेंगे, सेवन से, तो सेवन से कोई शॉर्टकट है ही नहीं, तो सेवन से आपको यही याद रखना है, सीधे लेना है वन सिक्स टू फाइव, डिवाइड करना है सेवन, सेवन का टेबल पढ़ेंगे, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन वन ज़ार सेवन, तो सेवन टू, वो सेवन का टेबल पढ़ना है, शाबाश। ये इसको, सॉरी, इसको हम डिवाइड कर रहे थे, किसको हम डिवाइड कर रहे थे, हम वन वन थ्री सेवन फाइव को डिवाइड कर रहे थे सेवन के साथ। तो एज सच तो सेवन का टेबल पढ़ेंगे तो ऐसे करेंगे, सेवन वन ज़ार सेवन, तो यहाँ से बचे चार, तो ठीक है। तो इस तरह एक्चुअल परफॉर्म आपको करना है डिवीजन सेवन से, बट देयर आर शॉर्टकट्स, वो आगे हम सीखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर कहीं पे आपको कोई खामी नज़र आए, कहीं पे कोई कन्फ्यूजन हो, तो कमेंट करना, आ, हमें हम तक मैसेज पहुंचाना, तो हम कोशिश करेंगे उसको ठीक करने की। Thanks.